कि अधिक जित्य तक आज जदी मीटिंग दी गाला है देचे पेरेंट्स दी एसोसियेशन देचे स्कूल्स एसोसियेशन एड़ोकेट जनल साहब मैं ते मेरे सेक्री साहब ते सरकार दे नमेंदे असी सारे महजूब सी मसला एक को यह था हुनू पता है कि पंजाब देच जड गुट्वाट दा 70 परसंट दा ओडर आया थी उस दे उपर का आप तक मैयजु आपकर मैं एको कमेंट करना चाहना है अज़ा उपडिंग सितिजन आप डिस कंट्रीं देचे स कंट्रीं कान्ट्रीं शुकिं एड 220 ओश्य दिखें पंदे सामने उनना रहित् देशन देन दे मैं इको कहना चाहना है कि I stand by the children of this state, I stand by the parents of this state and on the other hand we are trying to find an amicable solution. There is a meeting at 5 o'clock again with all the stakeholders to come out with a solution so that the same can be put up to the High Court by the Honorable AG as directed by the Honorable High Court. इकोई सादा मकसद है कि बच्चेया नूँ पेरेंट्स नूँ प्राइबेट स्कूल नूँ रलीफ मिल सके और बच्चे दे मापे ओ ओ फीस पे कानंदी देवेच होन जडी फीस सरकारवल होत है कि ती जावे Honorable High Court दे और तो बार. तो अजी इंटी मीटिग बेसिटा रही है सिर्ग माल लोगी है वोसिटा नहीं निकले आच? and the honorable AG has been asked to intervene with all the stakeholders and to find and come out with a solution. अश्टोब बाद हाइकोट ने एमिकेबल सिलूशन करने वास्ते मौडलिटीज वरकाउट करने वास्ते स्टेक होल्टर जना मीटिंग करके उसनु करना दा फैसला कीता है ओधी एक मीटिंग असी हून कीती है एक शाम नू करांगे तांकि उसने उपर कोई ना फैसला हो सके और असी उसनों हाई कोड दे विच समिट कर सकी है तांकि उन्रेबल हाई कोड एक अच्छा फैसला करके पंजाब दे हिता दे विच कर सकी है तर पंजाब स्कूल होगा है कोड़ों खोलन दे हैं अब बाहीं रास करते हैं प्रमात्वानों की करोना जल्दी खतम होए ते ना कोई सोच है मान्योक मुख मंतरी पंजाब कैप्टन अमरिंदर सिंग जी दया हमेशा एकोई टीच है कि पहला मेरा पंजाब सुखी रवे पंजाब दे बच्चे सुखी रहें ते ओस तो बहुत बागी चीज़ा होगा सच रिकाल जे तुसी कैनडा स्टूडेंट वीजे ते जाना चान्दे होँ पर आइल्स विच ओवरॉल तच्छे आगए इक विच सड़े पंज बैंड करके डर दे होँ जा कैनडा दा स्टूडेंट वीजा रफ्यूज करवा बैठे होँ या स्टडी गैप जादा होन करके सोच दे हों कि कि ते रफ्यूजल ना आज वे ते आजी पिरमीडी सर्विसिस नू मिलो और कैनडा जान दे अपने सुपने नू साकार करो